अपने YouTube channel AK4 ACADEMY में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे क्लास ट्वेल्थ का व्यावसायिक अध्ययन का ruk jana nahi ka paper. जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, रुक जाना नहीं जो आपकी पेपर होने वाली है उसके पूरे के पूरे पेपर के बारे में बात करेंगे, किस तरह के क्वेश्चन आएंगे और किस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे, इस वीडियो में पूरे डिटेल के माध्यम से बताऊंगा। दोस्तों यह पेपर 2021 का है, यानी कि इंपॉर्टेंट के तौर पर यह पेपर आप तैयारी कर सकते हैं। अगर इससे अगर आप तैयारी कर लेंगे तो आपको पास होने तक के नंबर आ जाएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिए। जैसे ही मैं नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो। तो ये व्यावसायिक अध्ययन यानी बिजनेस स्टडी का है। तो हम देख लेते हैं दोस्तों, इसका आंसर चाहिए तो आप फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, आपको आंसर प्रोवाइड हम करा देंगे। इंग्लिश और हिंदी माध्यम दोनों माध्यम में है। प्रश्न क्रमांक एक है, एक शब्द वाक्य में उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न है, हेनरी फेयोल ने कितने प्रबंध के सिद्धांतों पर प्रतिपादन किया है? दूसरा क्वेश्चन है, भारत में अपनाई जाने वाली आर्थिक प्रणाली का क्या नाम है? और तीसरा क्वेश्चन है, प्रबंध तथा प्राथमिक कार्य क्या है? और चौथा है, अधिकार अंतरण के कितने तत्व हैं? और पांचवा है, विज्ञान भर्ती का कौन सा सूत्र है? आप फटाफट स्क्रीनशॉट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरह हम बात करते हैं दूसरा प्रश्न। तो दूसरा प्रश्न है हमारा, सत्य और असत्य में आंसर, सॉरी सत्य और असत्य लिखिए। ये रहा दूसरा प्रश्न, आप देख सकते हैं। पहला है, नियोजन में सभी प्रबंध क्रियाओं से व्याप्त। दूसरा है, अधिकार अंतरण सभी व्यवसाय में आवश्यक होता है। तीसरा होता है, नियुक्तिकरण एक सतत प्रक्रिया नहीं है। चौथा है, नेतृत्व नेतृत्व निर्देशन एक अंक है। और पांचवा है, नियंत्रण द्वारा अनुशासन की स्थापना होती है। इसी तरह हम बात करते हैं तीसरे नंबर, सही विकल्प चुनकर लिखिए। जी हाँ दोस्तों, तीसरा नंबर क्या है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो इसमें पहला प्रश्न है, नियोजन प्रक्रिया का अंतिम बिंदु क्या है? इसमें चार विकल्प दिए हुए हैं। दूसरा है, नियुक्तिकरण का तत्व है, इसमें भी चार विकल्प दिए हुए हैं। तीसरा है, निर्देशन के कितने तत्व हैं। इसी तरह हमारा चौथा है, प्रभावी नियंत्रण के लिए आवश्यक है, प्रभावी नियंत्रण के लिए क्या आवश्यक है। और पांचवा है, स्थायी पूंजी में सम्मिलित नहीं है। इसी तरह हम बात करते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है, आप इसके आंसर चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट फटाफट कमेंट कर दीजिए। इसके पीडीएफ के लिए हमारे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुआ है टेलीग्राम का, आप जाकर ज्वाइन कर लेंगे, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर चार में पांच प्रश्न दिए हुए हैं, शिक्षण संस्थानों में की जाने वाली भर्ती, ये चार पांच प्रश्न देख लेते हैं। बट दोस्तों इस वर्ष इस वर्ष आपके इकतीस या बत्तीस नंबर सॉरी हाँ इकतीस या बत्तीस नंबर के सही विकल्प आएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा सही विकल्प आएंगे, यानी सात सात आठ आठ क्वेश्चन दिए रहेंगे। तो इन सभी के सभी क्वेश्चनों को आप तैयार कर लीजिए। ये सही जोड़ी का प्रश्न है जो कि आपके स्क्रीन पर शो रहा है। प्राथमिक बाजार, भौतिक विवरण, पुरानी प्रतिभूतियों का क्रय विक्रय, नामकरण, सेबी का मुख्य कार्यालय।
इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, जो कि दो दो नंबर के क्वेश्चन है, जो कि आपके स्क्रीन पर शो रहा है। पहला क्वेश्चन है प्रबंध के सिद्धांत की कोई दो विशेषताएं बताइए। दूसरा है प्रबंध के सिद्धांतों की परिभाषा दीजिए। और तीसरा क्वेश्चन है राजनीतिक पर्यावरण से क्या आशय है। सातवां का क्वेश्चन है, सातवां के अथवा का क्वेश्चन है सामाजिक पर्यावरण से क्या आशय है। और प्रश्न क्रमांक आठवां, व्यावसायिक पर्यावरण के महत्व कोई दो लिखिए। इसी तरह हम बात करते हैं प्रश्न क्रमांक आठवां के अथवा व्यावसायिक पर्यावरण की कोई दो विशेषताएं बताइए। क्वेश्चन नंबर नौ, नियोजन से क्या आशय है। क्वेश्चन नंबर नौ के अथवा नियोजन के कोई दो लक्षण लिखिए। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस की, तो क्वेश्चन नंबर दस है नेतृत्व से क्या आशय है और इसके अथवा का पर्यवेक्षण से क्या आशय है। इसी तरह हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ग्यारह, एक प्रभावी नेता के गुणों को बताइए कोई तीन और निर्देशन महत्व को कोई बताइए तीन। ये सभी के सभी क्वेश्चन आप तैयार कर लेंगे तो पास होने बस को नंबर आपको मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, पास होने बस का नंबर आपको मिल जाएगा। शायद इससे क्वेश्चन पूछे जाएं, पिछले साल के पेपर से शायद इससे क्वेश्चन पूछे जाएं, तो आप फटाफट सभी के सभी क्वेश्चनों को तैयार कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का, आप जाकर ज्वाइन कर लेंगे, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह क्या है दोस्तों, अभिप्रेरण के उद्देश्य बताइए, मौद्रिक अभिप्रेरण के मुख्य रूपों की वर्णन कीजिए। आप फटाफट इसका स्क्रीनशॉट कर लेंगे। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की, तो क्वेश्चन नंबर तेरह है उपभोक्ता अधिकारों का वर्णन कीजिए कोई तीन। जी हाँ दोस्तों, उपभोक्ता अधिकारों का वर्णन कीजिए कोई तीन और इसके अथवा का उपभोक्ता के उत्तरदायित्व को समझाइए। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की, तो क्वेश्चन नंबर चौदह है उपभोक्ता संरक्षण के साधनों को समझाइए कोई तीन और उपभोक्ता के किन्हीं तीन समस्याओं का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है उच्च स्तरीय प्रबंध के कार्य बताइए, उच्च स्तरीय प्रबंध के कार्य बताइए। इसके अथवा का प्रश्न है समन्वय की प्रकृति समझाइए, समन्वय की प्रकृति को समझाइए। क्वेश्चन नंबर सोलह, प्रबंध के मुख्य कार्यों के संक्षेप में विवेचना कीजिए। इसके अथवा का प्रबंध के सामाजिक उत्तरदायित्व को समझाइए। क्वेश्चन नंबर सत्रह है संगठन के उद्देश्यों को बताइए, संगठन की प्रक्रिया निहित चरणों को समझाइए। आप फटाफट स्क्रीनशॉट कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर अठारह है जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है, अधिकार अंतरण एवं विकेंद्रीकरण में अंतर समझाइए, अधिकार अंतरण प्रक्रिया को समझाइए। आप फटाफट इसका भी स्क्रीनशॉट कर लेंगे। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की, तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस स्थायी पूंजी कार्यशील पूंजी में अंतर बताइए, वित्तीय प्रबंध के महत्व को बताइए, वित्तीय प्रबंध के महत्व को बताइए। क्वेश्चन नंबर बीस विज्ञापन के महत्व को बताइए।
इसके अथवा का विज्ञापन एवं विक्रय के संवर्धन को अंतर बताइए। आप फटाफट स्क्रीनशॉट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर 21, एक अच्छे नामकरण की विशेषताएं बताइए। जी हाँ दोस्तों, एक अच्छे नामकरण की विशेषताएं बताइए और विपणन के कार्यों को समझाइए। आप फटाफट स्क्रीनशॉट कर लेंगे। पूरे के पूरे क्वेश्चन मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। जैसे ही न्यू पेपर मिलेगा हम आपको अपने टेलीग्राम में प्रोवाइड करा देंगे। तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाकर ज्वाइन कर लें। इसके आंसर की वीडियो चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, आपको आंसर की वीडियो मिल जाएगी। प्रबंध के सिद्धांत को महत्व समझाइए। टेलर और फ्यूल के प्रबंध सिद्धांतों को असमानताएं बताइए। इसी तरह हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की। तो क्वेश्चन नंबर तेईस जो कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है, नियोजन के सीमाओं का उल्लेख कीजिए। एक प्रभावपूर्ण नियोजन के आवश्यक लक्षण को बताइए। क्वेश्चन नंबर चौबीस, नियुक्तिकरण का महत्व बताइए। भर्ती एवं चयन में अंतर बताइए। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, नियंत्रण के कोई पांच विशेषताएं बताइए। और क्वेश्चन नंबर पच्चीस का अथवा नियंत्रण की प्रक्रिया को के विभिन्न चरणों का उल्लेख कीजिए। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, स्कंद विपणनी को महत्व को समझाइए और सेबी के कार्यों का वर्णन कीजिए। आप फटाफट स्क्रीनशॉट कर लीजिए। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। रुक जाना नहीं का ऑल टू ऑल सब्जेक्ट का पेपर हम प्रोवाइड करा देंगे पिछले ईयर्स के, और जैसे ही न्यू मिलेंगे हम आपको प्रोवाइड उसको भी करा देंगे। मिलते हैं नए टॉपिक से इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।